नमबर टू, क्या जैक्फूरूट से रोटी बन सकती है? भारत दुनिया का डाइबेटीस कापिटल है, यहां के 12% पोपिलेशन डाइबेटीस की पेशन्स हैं, और इसका में रीज अनहेल्धी खाना और लाइस्टाइल. तो हम क्या कर सकते हैं? केरला के जेम्स सर ने ये सवाल खुद को पूछे. जेम्स सर माइक्रोसॉट में डिरेक्टर थे, लेकिन 2012 में उन्होंने अपनी अच्छी खासी नोकरी छोड़ दी, क्यूंकि उनकी बेटी को जैक्फूरूट स्खाने थे. जेक्फूरूट फूड नई स्पूपर फूड है. इसका फाइबर बैट कोलेस्टरॉल कम करने में हेल्प करता है. क्यालरीस कमर वाटर कॉन्टेंट ज्यादा होने की वज़ज़ से आपका पेट जल्दी भर जाता है. बेसिकली जैक्फूरूट का ग्लूकोज लेवल राइस और वीड्स पे आधा होता है. जैक्फूरूट 365, जेम्स सूर का स्टार्ट अप यही करता है. सालों की रिसर्च के बाद उनने फ्लार के फॉर्म में जैक्फूरूट को इंट्रिडिउस किया. आपके रोटी या इड्ली फ्लार में एक स्पून इस जैक्फूरूट फ्लार को आड़ करने से टेस्ट या टेक्स्ट्यर बिल्कुल नहीं बदलता. लेकिन उसमें फाइबर और आंटी ओक्सिदंस एड़ हो जाते हैं. ऐसे जैक्फूरूट जो वेस्ट होते थे उनका यूज होने लगा और अपनी लाइफस्टाइल बदले बगएर डाइबेटीस को कंट्रोल करने का एक नाच्रल सल्यूशिन भारत को मिल गया. जैक्फूरूट से एडली दोसा बनाना सुनने में इंपॉसिबल लगता है. लेकिन सच नमबर थ्री.